आप सबसे रिक्वेस्ट है, जो भी मेरे चैनल पे न्यू है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ जो दिया हुआ बेल का आइकन है उसको भी प्रेस करके ऑल का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे।
आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर 627 Chptr no 14 का, और जो पिक्चर है जो हम डिस्कस करेंगे वो है चार रोड्स हैं हमारे पास, और एक जो है गाड़ी है एल, एक है ई, और एक हमारे पास ट्रक है जिसका नाम एन है, और एक है फिलो बस। तो इसमें से हमने देखना है कि सबसे पहले कौ-, कौन सी गाड़ी जाएगी या क्या चीज़ पहले जाएगी। तो अगर हम गाड़ी एल को देखें तो इसका जो देस्त्रा है, जो राइट हैंड साइड है, वो बिल्कुल खाली है, वहाँ कोई गाड़ी नहीं है। उसके लेफ़्ट साइड पे फिलो बस है, लेकिन राइट साइड पे सीधा हाथ जो है उधर कोई गाड़ी नहीं है। तो सबसे पहले जो गाड़ी येलो है जिस पे एल लिखा है वो जाएगी, उसके बाद ई गाड़ी जाएगी, क्योंकि एल के जाने के बाद जो ई है उसका जो राइट हैंड साइड है, जो दस्तरा है, वो खाली हो जाएगा। तो एल के बाद ई ने जाना है। एल और ई के बाद जो ट्रक है एन, ठीक है, जिस पे एन लिखा है, उसका दस्तरा खाली हो जाएगा, जो सीधा हाथ है राइट हैंड साइड वो खाली हो जाएगा। तो तीसरे नंबर पे एन ने जाना है और इन तीनों के बाद आखिर में जो है वो फिलो बस ने जाना है। तो हमारे पास जो ऑर्डर है वो बनेगा एल ई एन आर। इस सीक्वेंस से, इस ऑर्डर से जो है वो गाड़ियां जाएंगी। अब हम क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं। पहला सवाल है, secondo le norme di precedenza, कह रहा है जो हक देने वाले कानून है उसके मुताबिक nel incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया है तस्वीर में, il veicolo N, जो गाड़ी एन है, deve attendere, उसको इंतज़ार करना है il transito del veicolo E। तो ये क्वेश्चन वेरो है क्योंकि मैंने आपको बताया है कि जो गाड़ी एन है वो वेट करेगी कि ई चली जाए, क्योंकि एन का जो दस्तरा है उस पर ई गाड़ी खड़ी है, तो एन ने वेट करना है ई का, जब ई गुजर जाएगी तब एन ने जाना है। तो ये सवाल वेरो है। दूसरा सवाल है, secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, कह रहा है जो हक देने वाले, जो राइट देने वाले कानून हैं, लॉज हैं, उसके मुताबिक जो चौक दिखाया गया तस्वीर में, il veicolo L, जो गाड़ी एल है, deve attendere, उसने इंतज़ार करना है, il transito del veicolo L, कह रहा है कि ई जो है वो वेट करेगी कि एल गाड़ी चली जाए। तो ये बात मैं आपको बता चुकी हूँ कि ई ने तब तक नहीं जाना जब तक एल ने नहीं जाना, क्योंकि ई के राइट हैंड साइड पे जो गाड़ी बनती है वो एल है। तो ई ने वेट करना है एल का, जब एल चली जाएगी ई का राइट हैंड साइड सीधा हाथ दस्तरा खाली हो जाएगा, तो फिर ई ने चले जाना है।
तीसरा सवाल है, secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, कह रहा है जो हक देने वाले कानून है वो चौक में जो दिखाई गई है तस्वीर उसमें il veicolo R, जो गाड़ी आर है, deve attendere, उसने वेट करना है, इंतज़ार करना है, il transito di veicoli E and N। वो कह रहा है जो आर है वो सबसे एंड में जाएगी, तो उसने ई और एन का वेट करना है। जब ई और एन गाड़ियाँ चली जाएंगी तो उसके बाद जो आर गाड़ी है, आर हमारे पास है फिलो बस, तो आर जो है उसके बाद सबसे एंड में जाएगी। फोर्थ क्वेश्चन है, secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, हक देने वाले कानून के मुताबिक जो तस्वीर है उसमें दिखाया गया है, i veicoli transitano, जो गाड़ियां जाएंगी nell'ordine, इस ऑर्डर से, इस सीक्वेंस से, एल, ई, एन और आर। पहले एल ने जाना है, फिर ई ने, फिर एन ने और फिर आर ने। तो ये सवाल vero है, मैं आपको सीक्वेंस जो है वो बता चुकी हूँ। तो अगर हम इसको तस्वीर के साथ टैली करें तो जी बिल्कुल ऐसा ही है, पहले एल ने जाना है, फिर ई ने, फिर एन ने और फिर आर ने। तो वो सवाल भी vero है और जो गलत सवाल है वो आप खुद ही पढ़ लीजिएगा। पेज नंबर है 628 और जो पिक्चर है वो सेम वही पिक्चर है, उसका पार्ट 2 है। इसके कुछ मज़ीद क्वेश्चन जो हैं इस पेज में हमें दिए गए हैं। ये पिक्चर मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, तो इसके सवालात की तरफ बढ़ते हैं। पहला सवाल है, nell'incrocio rappresentato nella figura, जो चौक दिखाया गया तस्वीर में, il conducente driver del veicolo गाड़ी का e deve dare la precedenza, इसने हक देना है al veicolo L। तो यही बात मैं आपको बता चुकी हूँ कि गाड़ी ई ने रुकना है, वो हक देगी एल को और हक ये दे रही है कि आप पहले गुजर जाओ, ठीक है। Deve dare la precedenza का मतलब है कि हक देना है, उसको पहले जाने का राइट देना है ई ने एल को। तो ये सवाल भी vero है। दूसरा सवाल है, nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo E, कह रहा है कि जो चौक दिखाया गया तस्वीर में इसके मुताबिक जो ड्राइवर है गाड़ी ई का, deve dare la precedenza, उसने हक देना है al veicolo उस गाड़ी को proveniente dalla sua destra, जो उसके राइट हैंड साइड पे है, जो उसके सीधे हाथ पे है। तो ये सवाल vero है और सीधे हाथ पे गाड़ी जो है एल है, ई के सीधे हाथ पे जो गाड़ी बनती है वो एल है, ठीक है। तो उसने जो है एल को हक देना है और पहले जाने देना है, क्योंकि जो गाड़ी राइट साइड पे होती है उसने पहले जाना होता है। तीसरा सवाल है, nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo E, कह रहा है जो चौक दिखाया गया तस्वीर में, इसके मुताबिक जो गाड़ी ई है उसका ड्राइवर नॉन हा ऑब्लिगो ज़रूरी नहीं है di dare la precedenza कि वो हक दे अल फिलोबस, जो फिलोबस है आर उसको। तो जाहिर सी बात है ई ने उसको हक नहीं देना क्योंकि ई ने पहले जाना है, ठीक है। तो वो फिलोबस को हक नहीं देगा बल्कि फिलोबस बाकी सब गाड़ियों को हक देगी, राइट देगी पहले जाने का। क्वेश्चन नंबर फोर है, Nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo E, कह रहा है इस चौक में तस्वीर के मुताबिक जो ड्राइवर है गाड़ी ई का, passa prima dell'autocarro N, कह रहा है कि वो जो ट्रक है एन उससे पहले जाना है ई ने, लेकिन dopo il transito del veicolo L, लेकिन एल के गुजरने के बाद जाना है। तो ये हम चीज़ें देख चुके हैं। इन्होंने कंफ्यूज करने के लिए इस तरह का सवाल बताया बनाया है कि जो गाड़ी ई है वाइट कलर की, उसने पहले जाना है एन से। जी बिल्कुल ऐसा ही है, इसने ई ने एन से पहले जाना है लेकिन dopo बाद में जाना है एल के, ठीक है। तो इस तरह का इन्होंने क्वेश्चन बताया है कि ई ने एन से पहले जाना है लेकिन एल के बाद जाना है। तो ये सवाल भी हमारे पास vero है। पेज नंबर है सिक्स ट्वेंटी नाइन और जो हम पढ़ेंगे पिक्चर के बारे में, सिचुएशन के बारे में, वो ये है। यहाँ पे भी चार गाड़ियाँ दी हुई हैं हमारे पास। एक गाड़ी है पी, एक है डी, एक है बी और एक है एल। तो इधर भी हम देख लेते हैं कि वो गाड़ी जिसका राइट हैंड साइड फ्री है वो है गाड़ी पी। तो जो पी गाड़ी है वो सबसे पहले चली जाएगी क्योंकि उसके सीधे हाथ पे राइट हैंड पे कोई गाड़ी नहीं है। अगर उसके राइट हैंड पे कोई गाड़ी होती तो फिर जो गाड़ी राइट हैंड पे होती उसको पहले राइट देना होता है, उसको जाने देना होता है। तो जब पी चली जाएगी उसके बाद डी जो है उसका राइट हैंड साइड सीधा हाथ खाली हो जाएगा, दूसरे नंबर पे जाएगी गाड़ी डी, उसके बाद तीसरे नंबर पे गाड़ी जाएगी बी और आखिर में गाड़ी जाएगी एल, ठीक है। तो इस तरह से ऑर्डर बनेगा पी, डी, बी और एल। क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, कह रहा है जो चौक दिखाया है तस्वीर में, il veicolo P, जो गाड़ी पी है, può passare per primo, कह रहा है कि वो सबसे पहले जाएगी। तो ये हम यहाँ पे देख चुके हैं कि गाड़ी पी ने सबसे पहले जाना है क्योंकि इसका राइट हैंड साइड पे कोई गाड़ी नहीं है, कोई रुकावट नहीं है। तो ये सवाल vero है। दूसरा सवाल है, Giungendo all'incrocio rappresentato in figura il veicolo D deve dare la precedenza al veicolo P। कह रहा है जो डी गाड़ी है वो रुकेगी, हक देगी, राइट देगी गाड़ी पी को, मतलब खुद नहीं जाएगी, वो हक देगी पी को कि पी पहले चली जाए। तो देख लेते हैं जो गाड़ी डी है, ठीक है, येलो वाली, ये रुकेगी, पी का वेट करेगी, जब पी चली जाएगी, इसको डी ने हक दिया है पहले जाने का, जब पी चली जाएगी फिर डी ने जाना है। तो ये सवाल भी vero है।
तीसरा सवाल है, Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया है तस्वीर में, il veicolo B, जो गाड़ी बी है, deve attendere, उसने वेट करना है, इंतज़ार करना है कि siano transitati i veicoli P and D। कह रही है कि जो गाड़ी बी है वो वेट करे तब तक जब तक पी एंड डी गाड़ी चली नहीं जाती। तो ये सवाल भी वे-, वेरो है हमारे पास, क्योंकि गाड़ी बी ने जो है वो वेट करना है डी और पी के गुजरने का। जब डी और पी गुजर जाएगी उसके बाद जो है वो बी ने जाना है। फोर्थ क्वेश्चन है, Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo L deve dare la precedenza al veicolo B। जो गाड़ी एल है उसने सबसे आखिर में जाना है और उसने हक देना है बी को कि बी गुजर जाए। जब बी गुजर जाएगी तो फिर एल जाएगी, और ये सवाल भी वेरो है। फिफ्थ क्वेश्चन है, Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया तस्वीर में, i veicoli devono passare nel seguente ordine P, D और बी फिर एल। कह रहा है जो ऑर्डर है, जिस ऑर्डर से गाड़ियां गुजरनी हैं वो हमारे पास ये है कि सबसे पहले पी ने जाना है, फिर डी ने, फिर बी ने और फिर एल ने। तो ये बात मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, तो ये सवाल भी वेरो है। अभी पेज नंबर 630 और जो गाड़ियों की सीक्वेंस है ये आपके सामने है। जो गाड़ी डी है उसको देख लेते हैं, वहाँ से स्टार्ट करते हैं कि उसके destra पे कोई गाड़ी है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं कि डी का जो राइट हैंड साइड है, जो सीधा हाथ है वो बिल्कुल खाली है, तो डी ने सबसे पहले जाना है, उसके बाद पी ने जाना है क्योंकि पी का जो राइट हैंड साइड है वो खाली हो जाएगा डी के जाने के बाद। सेकंड नंबर पे पी ने जाना है, फिर बी ने जाना है और फिर आखिर में एन ने जाना है। तो जो सीक्वेंस बनेगा वो है डी पी बी एन। इस ऑर्डर के साथ, इस सीक्वेंस के साथ जो है वो गाड़ियां जाएंगी। तो पहला सवाल है, secondo le norme di precedenza, हक देने वाले कानून के मुताबिक nell'incrocio चौक rappresentato जो दिखाया गया है in figura तस्वीर में, i veicoli passano nel seguente ordine D P B N। कह रहा है कि इस ऑर्डर से गाड़ियां जाएंगी कि पहले डी, फिर पी, फिर बी और फिर एन। तो ये सवाल भी हमारे पास वेरो है क्योंकि मैं आपको ऑर्डर बता चुकी हूँ। दूसरा सवाल है, Secondo le norme di precedenza, हक देने वाले कानून के मुताबिक nell'incrocio चौक में rappresentato in figura जो दिखाया गया तस्वीर में, il veicolo N, जो गाड़ी एन है, deve passare per ultimo, ultimo कहते हैं एंड में, आखिर में जाने को।
वो कहता है कि जो गाड़ी एन है, रेड वाली गाड़ी, ये सबसे एंड में जाएगी। तो मैंने आपको सबसे पहले यही बताया था कि एन ने सबसे एंड में जाना है और उसने बाकी तीनों गाड़ी को हक देना है, ठीक है, कि वो पहले जाएं, क्योंकि एन का जो देस्त्रा है, जो राइट हैंड साइड है, वो सबसे आखिर में खाली होगा। तो ये सवाल भी vero है। तीसरा सवाल है, secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया है उसमें कहता है il veicolo B, जो गाड़ी बी है, deve passare, गुजरेगी, dopo il veicolo P। B जो है वो पी के बाद गुजरेगी। तो देख लेते हैं, यहाँ पर ऐसा ही है कि बी ने जो है वो गुजरना है पी के बाद, पहले पी ने जाना है उसके बाद बी ने जाना है। तो ये सवाल भी हमारे पास vero है। चौथा सवाल है, secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, कह रहा है कि हक देने वाले कानून के मुताबिक il veicolo D, जो गाड़ी डी है, passa prima delle altri veicoli, D ने सबसे पहले जाना है। तो मैंने आपको बताया था कि डी का राइट हैंड साइड खाली है, उसने किसी का वेट नहीं करना, सबसे पहले ही उसने जाना था। क्वेश्चन नंबर फिक्स, फिफ्थ है, secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, हक देने वाले कानून के मुताबिक il veicolo B, जो गाड़ी बी है, passa prima del veicolo N, B ने जो है वो एन से पहले जाना है। तो देख लेते हैं, ये सवाल vero है, बी ने पहले जाना है उसके बाद एन ने जाना है, एन ने जो है सबसे आखिर में जाना है। तो ये सवाल भी vero है कि बी ने पहले जाना है एन से। अब है six question, secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, हक देने वाले कानून के मुताबिक जो गाड़ी एन है, il veicolo N passa dopo il veicolo B, N ने जो है वो बी के बाद जाना है। तो वही बात है कि एन ने जो है वो एंड में जाना है, तो इसलिए लिखा हुआ है कि एन ने वेट करना है, जब वी चली जाएगी तो फिर एन ने आखिर में जाना है। सातवां सवाल है, secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, कहता है जो हक देने वाले कानून हैं जो तस्वीर में दिखाए गए हैं उसके मुताबिक il veicolo P, जो गाड़ी पी है, può passare prima del veicolo B। तो ये सवाल भी vero है क्योंकि पी ने जो है वो गाड़ी जो बी है उससे पहले ही जाना है, तो ये सवाल भी हमारे पास vero है। अब है पेज नंबर 631 और यहाँ पर जो गाड़ियों की सिचुएशन है उसको हम देख लेते हैं। एक गाड़ी है हमारे पास डी, फिर एक है एच, एक है ए और एक है सी। तो अगर हम डी को देखें तो डी ने जिधर मुड़ना है वहाँ पर उसका जो राइट हैंड साइड है, जो सीधा हाथ है, जो destra है, वो बिल्कुल फ्री है, खाली है। तो सबसे पहले गाड़ी डी ने जाना है, उसके बाद सी ने जाना है, क्योंकि डी के जाने के बाद जो सी है उसका राइट हैंड साइड सीधा हाथ फ्री हो जाएगा। डी और सी के जाने के बाद फिर गाड़ी ए ने जाना है और आखिर में गाड़ी एच ने जाना है। तो जो ऑर्डर बनेगा हमारे पास वो होगा डी, सी, ए और एच। इस ऑर्डर से जो है ये गाड़ियाँ जाएंगी। क्वेश्चन पढ़ते हैं। पहला सवाल है, Nell'incrocio rappresentato in figura i veicoli passano nel seguente ordine। कह रहा है कि जो तस्वीर दिखाई गई है चौक की, इसमें गाड़ियां इस सीक्वेंस से जाएंगी। सबसे पहले गाड़ी जाएगी डी, फिर सी, फिर ए और फिर एच। तो ये बात मैं आपको अभी बता चुकी हूँ, सीक्वेंस भी मैं बता चुकी हूँ और ये सवाल vero है। दूसरा सवाल है, Nell'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया तस्वीर में, il veicolo A, जो गाड़ी ए है, ha la destra occupata, उसका जो सीधा हाथ है वो ऑक्यूपाइड है, मतलब बिजी है। तो ये सवाल भी vero है, क्योंकि अगर हम गाड़ी ए को देखें तो उसने सीधा जाना है, ठीक है, सीधा जाते हुए उसके सीधे हाथ पे एक गाड़ी आती है destra पे, वो है सी। तो वहाँ क्वेश्चन में लिखा है कि ए का जो destra है, जो राइट हैंड साइड है, वो ऑक्यूपाइड है, मतलब बिजी है। तो जो गाड़ी सी है उसने उसका सीधा हाथ राइट हैंड साइड गाड़ी का ऑक्यूपाइड किया हुआ है। तो ये सवाल भी vero है। तीसरा सवाल है, Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo D ha la precedenza sul veicolo C। कह रहा है जो डी गाड़ी है वो हक रखती है सी पे, मतलब कि डी पहले जाएगी क्योंकि उसका हक है पहले जाने का, और उसके बाद गाड़ी सी ने जाना है। फोर्थ क्वेश्चन है, Nell'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया तस्वीर में, il veicolo D è il primo a impegnare incrocio, जो गाड़ी डी है उसने सबसे पहले चौक में जाना है, चौक को बिजी करना है, क्योंकि जो डी है उसके राइट हैंड साइड पे कोई गाड़ी नहीं थी, इसलिए डी ने सबसे पहले जाना है। पांचवा सवाल है, Nell'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया तस्वीर में, il veicolo H è ultimo ad attraversare incrocio, जो गाड़ी एच है उसने सबसे आखिर में चौक बिजी करना है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि गाड़ी एच जो है वो एंड में जाएगी, क्योंकि पहले डी ने जाना है, फिर गाड़ी सी ने जाना है, फिर ए ने जाना है, तो सबसे आखिर में गाड़ी एच ने जाना है। तो वो सवाल भी vero है। अब है पेज नंबर 632।
और जो पिक्चर है हमारे पास वो है, तीन गाड़ियां हैं यहाँ पर, एक है ई, एक है सी और एक है एम। तो यहाँ पर भी आप देखें जहाँ पर ई ने मुड़ना है तो यहाँ इसके मुड़ते हुए इसका राइट हैंड साइड जो सीधा हाथ है वो बिल्कुल खाली है, कोई भी गाड़ी कोई भी रुकावट नहीं है। तो सबसे पहले गाड़ी ई जाएगी, उसके बाद सी ने जाना है, क्योंकि सी का एरो आप देखें जिधर मुड़ रहा है वहाँ पर जब ई चली जाएगी तो उसका जो राइट हैंड साइड है, जो सीधा हाथ है वो फ्री हो जाएगा। तो दूसरे नंबर पे गाड़ी सी ने जाना है और आखिर में गाड़ी एम ने जाना है। तो जो सीक्वेंस बनेगा हमारे पास वो है ई, सी और एम। तो इस ऑर्डर से, इस सीक्वेंस से ये तीनों गाड़ियाँ जाएंगी। पहला सवाल है, Dovendo attraversare incrocio rappresentato in figura, कह रहा है कि जब हम चौक को क्रॉस करेंगे, il veicolo E, जो गाड़ी ई है, transita per primo, कह रहा है कि गाड़ी ई जो है उसने सबसे पहले जाना है। तो ये सवाल vero है, मैं भी आपको दिखा चुकी हूँ कि गाड़ी ई का राइट हैंड साइड खाली है, कोई रुकावट नहीं है, तो ई ने सबसे पहले ही जाना है। दूसरा सवाल है, Dovendo attraversare incrocio rappresentato in figura il veicolo C transita dopo il veicolo E। कह रहे हैं जो गाड़ी C है वो जाएगी E के बाद। तो हम देख लेते हैं, यहाँ पे गाड़ी C है, C ने सबसे आखिर में जाना है, तो वो कहता है कि E ने जो है पहले जाना है, E के बाद C ने जाना है। तो यही बात सवाल में की गई है कि C ने जाना है dopo, मतलब बाद में E के। तो ये सवाल भी हमारे पास vero है। अब तीसरा सवाल है, Dovendo attraversare incrocio rappresentato in figura, कह रहा है जो चौक दिखाया गया तस्वीर में, i veicoli devono transitare, ये जो गाड़ी है ये जाएगी nel seguente ordine, इस ऑर्डर में, इस सीक्वेंस में, कि सबसे पहले जाएगी ई, फिर सी और फिर एम। तो ये सवाल भी हमारे पास vero है। जो ऑर्डर मैंने आपको बताया था वो भी यही था कि सबसे पहले ई ने जाना है, फिर सी ने और फिर आखिर में एम ने। तो वो सवाल भी राइट है। अभी पेज नंबर 633 और इस जो चौक दिखाया गया तस्वीर में, इसमें भी तीन गाड़ियां हैं, एक गाड़ी है एच, एक है डी और एक है बी। तो जो एच गाड़ी है उसने जिधर मुड़ना है, ठीक है, उसके मुड़ते हुए उसके लेफ्ट साइड पे उल्टे हाथ पे गाड़ी बी है, लेकिन सीधा हाथ खाली है, राइट हैंड साइड पे कोई गाड़ी नहीं है। तो सबसे पहले एच ने जाना है, उसके बाद डी ने जाना है, क्योंकि डी का जो राइट हैंड साइड है वो खाली हो जाएगा एच के जाने के बाद, और आखिर में गाड़ी बी ने जाना है। तो जो ऑर्डर है वो बनेगा एच, डी और बी, इस ऑर्डर से ये तीनों गाड़ियां जाएंगी।
सवाल है हमारे पास, nell'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया तस्वीर में, e veicoli disimpegnare incrocio, कह रहा है कि जो गाड़ियां हैं वो चौक को छोड़ेंगी nel seguente ordine, इस ऑर्डर में या इस नंबर पे कि सबसे पहले एच जाएगी, फिर डी और फिर बी। तो ये सीक्वेंस अभी मैं आपको बता चुकी हूँ, आप तस्वीर के साथ इसको टैली कर लें। दूसरा सवाल है, nell'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया तस्वीर में, il veicolo B deve passare per ultimo, कह रहे हैं जो गाड़ी बी है उसने सबसे आखिर में जाना है। तो मैंने आपको यही बात बताई थी कि सबसे पहले एच ने जाना है, फिर डी ने, और बी का जो राइट हैंड साइड है वो सबसे आखिर में खाली होगा, आखिर में उसको मौका मिलेगा जाने का। तो ये सवाल भी वेरो है। तीसरा सवाल है, nell'incrocio rappresentato in figura, जो चौक में तस्वीर, जो चौक दिखाया गया तस्वीर में, il veicolo H, जो गाड़ी एच है, non deve dare la precedenza, वो हक नहीं देगी ad alcun veicolo। जाहिर सी बात है एच ने सबसे पहले जाना है क्योंकि उसका राइट हैंड साइड खाली है, तो वो किसी भी गाड़ी को राइट नहीं देगी, हक नहीं देगी जाने का पहले। फोर्थ क्वेश्चन है, nell'incrocio rappresentato in figura, जो चौक दिखाया गया है तस्वीर में, il veicolo D, जो गाड़ी डी है, deve dare la precedenza, उसने हक देना है il veicolo H, H को। तो अगर हम देखें तस्वीर में कि जो एन गाड़ी है, सॉरी एन नहीं, गाड़ी डी, जो गाड़ी डी है उसने हक देना है एच को, मतलब कि उसने वेट करना है और उसने एच को पहले जाने देना है। जब एच गाड़ी गुजर जाएगी तो फिर एंड में डी ने जाना है। तो ये चीज़ इन्होंने इस सवाल में बताई हुई है।